Hello viewers, you are welcome in the P.K. Verma Biology Classes. पिछले सेशन में मैंने टीनिया सोलियम का लाइफ साइकिल समझाया था। अब हम लोग एक नए एनिमल Fasciola hepatica, जिसे आम भाषा में लीवर फ्लूक कहा जाता है, उसका स्टडी करेंगे। Fasciola hepatica इस पर्टिकुलर स्पेसीज को शिप लीवर फ्लूक कहा जाता है क्योंकि यह शिप और गोट के अंदर पाया जाता है। यह फाइलम प्लेटीहेलमिन्थिस के क्लास ट्रीमाटोडा, जिसे अब रेब्डाइटोफोरा कहा जाता है, उसका मेंबर है। इस फैमिली का ही नाम फैसियोलिडी है, जिसका जीनस फैसियोला है। Fasciola hepatica के अलावा Fasciola इंडिका, Fasciola जाइगेंटिका अन्य कई स्पेसीज होते हैं। इस डायग्राम में आप, यह डायग्राम नहीं वास्तव में फोटोग्राफ है, इसमें आप Fasciola hepatica और इससे काफ़ी बड़े आकार का Fasciola जाइगेंटिका होता है, ये दो फ्लूक आप देख रहे हैं। Fasciola hepatica के बगल में देखिए क्या लिखा है, cephalic cones, two shoulders, converging margins, smaller in size. इसका लेटरल मार्जिन कन्वर्ज करते हुए पीछे पॉइंटेड हो रहा है और ऊपर दोनों ओर चौड़ाई ज़्यादा है, यानी सोल्जर्स बने हुए हैं, और एंटीरियर पार्ट थोड़ा ज़्यादा उभरा हुआ सा लग रहा है बड़ी लेंथ के हिसाब से। दाहिनी ओर Fasciola जाइगेंटिका है, कैटल में मिलता है ये। इसमें सोल्जर्स प्रोमिनेंट नहीं है और पीछे की ओर भी यह लगातार कोनिकल नहीं होता है, बल्कि थोड़ा राउंडेड है। हाँ, इसका अगला हिस्सा सिफेलिक कोन जरूर प्रोमिनेंट है।
ये दूसरा फोटोग्राफ है जिसमें थोड़ी ट्रांसपेरेंसी दिख रही है, इंटरनल ऑर्गन्स भी दिख रहा है। इसमें लेबलिंग किया गया है। आगे यहाँ पर माउथ होता है। अब माउथ को घेर करके ओरल सकर है, अंदर फेरिंग्स, स्टोमक, इंटेस्टाइन इत्यादि होते हैं। इसके अलावा यहाँ वेंट्रल सकर है, यहाँ वेंट्रल सकर है जिसको एसिटाबुलम कहा जाता है। Fasciola hepatica the liver fluke is world wide distributed, यानी दुनिया के लगभग सभी देशों में इसका इन्फेक्शन शिप गोट में होता है। Its life cycle is digenetic, यानी दो होस्ट के अंदर इसका जीवन चक्र पूरा होता है, completed in two host. The adult parasite is found in bile duct of primary host sheep, while a part of its life cycle as larval stage is found in secondary or intermediate host, the freshwater snails. Genus are Planorbis, Bulinus और Lymnaea. तो एडल्ट रहता है शिप, गोट, कैटल के लीवर के अंदर बाइल डक्ट में, और इसके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा जब लार्वा बनते हैं तो लार्वल स्टेज गुजरता है फ्रेश वाटर में रहने वाले स्नेल के बॉडी में। लेकिन स्नेल के अंदर लार्वल स्टेज है, रिप्रोडक्शन नहीं हो रहा है सेक्सुअल। हाँ, लार्वा से लार्वा, लार्वा से लार्वा बनने की क्रिया, पॉलीएम्ब्रायनी की क्रिया इसमें पाई जाती है। तो जब किसी पैरासाइट का लाइफ दो होस्ट में गुजरे तो डाइजेनेटिक पैरासाइट कहलाता है। और जो स्नेल है उसको सेकेंडरी होस्ट या इंटरमीडिएट होस्ट कहते हैं, उसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है। अब कैसा है देखने में यह Fasciola hepatica, शेप, साइज और कलर यानी मॉर्फोलॉजी कैसा है। Fasciola hepatica has a thin, dorsoventrally flattened, leaf shaped, elongated and oval body. Figure आपने देखा, एकदम चपटा, आगे की ओर चौड़ा, पीछे की ओर हल्का नुकीला, लंबा बॉडी है। It measures about 25 to 30 millimetre in length and 4 to 12 millimetre in width. तो लंबाई 25 से 30 मिलीमीटर, लेकिन चौड़ाई मैक्सिमम 12 मिलीमीटर है। The anterior end is somewhat rounded while it has bluntly pointed posterior end. आगे गोल सा लगता है, सोल्जर बना हुआ लगता है और पीछे धीरे धीरे पतला होता चला जा रहा है। It is usually pinkish in colour but it appears brownish due to ingested bile of the host. यह चूंकि लीवर के बाइल डक्ट में रहता है और बाइल खाता है, तो इसके इंटेस्टाइन में बाइल भरा रहने के कारण कलर इसका ब्राउनिश लगता है। अदरवाइज अगर यह खाली पेट रहता तो इसका कलर पिंक होता। अब बाहर से आपको क्या-क्या दिखाई पड़ेगा, तो आगे एकदम आगे एक ट्रायंगुलर ओरल कोल और हेड लोब है that bears a somewhat triangular mouth. आगे जो नुकीला उभरा हिस्सा था उसके अपेक्स पर माउथ है, माउथ ट्रायंगुलर लगता है, उस हिस्से को ओरल कोन कहते हैं। और उसको घेरते हुए सर्कुलर मसल का एक रिंग बन जाता है जिसे ओरल सकर कहते हैं। उसके ठीक पीछे एक वेंट्रल सकर या एसिटाबुलम भी है। A large ventral sucker और acetabulum situated mid ventrally about 3 to 4 millimetre behind oral sucker. यह वेंट्रल सरफेस पर है, इसलिए वेंट्रल सकर नाम है। The suckers are cup like muscular organs meant for attachment to the host. ये चूसक चूस कर कुछ खाने के लिए नहीं है, बल्कि अपने होस्ट के बॉडी से चिपकने के लिए एक वैक्यूम क्रिएट करके चिपक जाने की घटना होती है। लीच में भी कुछ इसी तरह की बात होती है। Mid ventrally in front of the ventral sucker is the common genital aperture और गोनोपोर। वेंट्रल सकर के ठीक आगे ध्यान से अगर इसको देखिएगा तब एक छोटा सा एपर्चर मिलेगा, उसके अंदर जेनाइटल चैम्बर या जेनाइटल एट्रियम है। मेल फीमेल दोनों जेनाइटल सिस्टम का टर्मिनेशन उसी चैम्बर के अंदर हो रहा है, तो इसके बाहरी ओपनिंग को गोनोपोर कहा गया। और एकदम पीछे की ओर at the posterior end of body is the excretory pore. तो आगे सबसे आगे माउथ और सबसे पीछे एक्सक्रीटरी पोर। माउथ के पीछे ओरल सकर, उसके पीछे गोनोपोर और उसके पीछे वेंट्रल सकर या एसिटाबुलम है। In addition to these apertures, a temporary opening of Laurer's canal appear during the breeding season on the ventral surface just anterior to middle of the body. तो फीमेल जेनाइटल सिस्टम का एक अतिरिक्त हिस्सा सेक्सुअली मैच्योर फॉर्म में रिप्रोडक्शन के समय यानी ब्रीडिंग सीजन में बाहर की ओर खुलता है, डॉर्सल सरफेस की ओर खुलता है, बॉडी के बीचों बीच लेंथ पर। Anus is wanting because alimentary canal is incomplete. इसमें एनस नहीं होता है, इंटेस्टाइन बाइफिड है, वह पीछे लार्ज इंटेस्टाइन और एनस के रूप में बाहर नहीं खुलता है। अब पहले बॉडी वाल देखिए, तब अंदर की बात करेंगे। The body wall of Fasciola hepatica consist of a thick layer of cuticle followed by a thin basement membrane and underlying muscle layers surrounding the mesenchyme. Body wall epidermal है तो उसका बेसमेंट मेम्ब्रेन भी होगा। उसके नीचे सर्कुलर मसल और फिर लॉन्गिट्यूडनल मसल का घेरा है और तब उसका कनेक्टिव टिश्यू यानी मीजेनकाइम है। The cuticle is secreted by special mesenchymal cells situated below muscle layer. These cuticle secreting cells were believed to be sunken epidermal cells. आमतौर से कहा जाता है कि एपिडर्मिस का जो सेल्स है वही क्यूटिकल का सिक्रीशन करते हैं, सारे के सारे सेल क्यूटिकल का सिक्रीशन करते हैं, लेकिन इसमें एपिडर्मल सेल्स स्पेशलाइज्ड हो गए और वे अंदर धंसते हुए मसल लेयर को पार करके मीजेनकाइम तक चले आए, लेकिन उनका ओपनिंग बाहरी सतह पर है, तो उनके सिक्रीशन से क्यूटिकल का निर्माण होता है। The cuticle is made of a homogeneous layer of scleroprotein. Scleroprotein means fibrous protein that can not be dissolved, insoluble protein होते हैं। It bears small spines, spinules और स्केल्स। इस क्यूटिकल में छोटे-छोटे कांटे नुमा नॉन लिविंग स्केलेटल मटेरियल भी होता है। The subcuticular musculature contains outer layer of circular muscle, middle layer of longitudinal muscle and inner layer of diagonal और ऑब्लिक मसल। तो मसल्स के तीन लेयर हैं, बाहरी सर्कुलर, उसके नीचे लॉन्गिट्यूडनल और तब उसके नीचे थोड़ा तिरछा यानी ऑब्लिक या डायगोनल मसल्स हैं। All muscles are smooth.
स्केलेटल मसल जैसा आप पढ़ते हैं, उसके ऊपर डार्क और लाइट बैंड बना हुआ आप देखते हैं, वैसा इसमें कोई बैंड दिखाई नहीं पड़ता है। ये सकर्स के चारों ओर सर्कुलर मसल्स का, रेडियल मसल्स का घेरा बन जाता है, जिसे कि सक्शन किया जा सके, चूस करके किसी सतह पर चिपका जा सके। Below the muscle, mesenchyme has numerous loosely arranged uninucleated and binucleated cells with syncytial network of fibers. Mesenchyme के अंदर कई सारे सेल यूनिन्यूक्लिएटेड हैं, एक एक न्यूक्लियस वाले, और कुछ बाइन्यूक्लिएटेड हैं, और एक सेल दूसरे से जुटकर सिंसिशियल नेटवर्क बनाता है, जाल सा बना लेता है। अब हम लोग अंदर के ऑर्गन्स की बात करें तो सबसे पहले digestive system, the mouth which opens into a funnel shaped mouth cavity, followed by a round muscular pharynx with thick wall and a small lumen. The pharynx has pharyngeal glands. Fasciola indica has a short muscular pharynx from which an oral pouch arises, which is about half the size of pharynx. Fasciola hepatica में कोई ओरल पाउच नहीं है, यानी बकल कैविटी नहीं है, मुंह के पीछे सीधे फेरिंग्स है। लेकिन फैसियोला इंडिका में एक ओरल पाउच बन जाता है। अब ये देखिए इंटरनल Structure में सिर्फ एलिमेंट्री कैनाल, सबसे आगे एंटेरियर पर माउथ है, उसको घेरते हुए ओरल सकर है, छोटा सा इसोफेगस है, और फिर आप देख रहे हैं बगल बगल लाल रंग से मसल का घेरा बनाया गया है, यह मस्कुलर फेरिंग्स है। इसके निचले हिस्से को आप स्टमक मान सकते हैं। वहां से बायफर्केट कर गया दो स्मॉल इंटेस्टाइन का दो हिस्सा, जिससे दाएं बाएं बहुत सारे ब्रांच बनते चले गए हैं जो इंटेस्टाइनल सीका है। इसकी मदद से फूड के डिस्ट्रीब्यूशन में बड़ी आसानी होती है। बीच में ये गोनोपोर और एसिटाबुलम यानी वेंट्रल सकर भी दिखलाया गया है। There is a short narrow esophagus leading into an intestine which divides into two branches or intestinal caeca or crura, each running on one side of the posterior end. पीछे तक दाएं बाएं ये इंटेस्टाइनल सीका फैले हुए हैं। The intestinal caeca give out a number of branching diverticula in order to carry food to all parts of body.
Thus the digestive system functions as gastrovascular cavity. तो इंटेस्टाइन जो टेढ़ा मेढ़ा ब्रांच बनाकर दाएँ बाएँ फैला हुआ है, यानी डाइवर्टिकुला बनाए हुए हैं, उसके कारण बॉडी के पूरी चौड़ाई में और आगे सिर्फ छोटा सा एंटीरियर पार्ट छोड़ दें तो हर हिस्से में इंटेस्टाइनल डाइवर्टिकुला पाए जाते हैं। तो हर जगह से फूड एब्जॉर्ब होकर हर सेल हर टिश्यू तक पहुँच सकता है। इसीलिए इसका इंटेस्टाइन सर्कुलेटरी सिस्टम का भी काम करता है। यही कारण है कि इसको गैस्ट्रोवास्कुलर सिस्टम माना गया। The interior part of alimentary canal up to the esophagus is lined with cuticle. एक पतला थिन क्यूटिकल एलिमेंट्री कैनाल में माउथ से लेकर इसोफेगस तक फैला हुआ है। And the intestine is lined with endodermal columnar epithelial cells. Intestine का हिस्सा सबसे प्रमुख है, उसका निर्माण कॉलमनर एपिथेलियल सेल से हुआ है। कॉलमनर सेल्स में वॉल्यूम ज़्यादा होता है, इसलिए सिक्रेटरी एक्टिविटी हाई होती है। The caecal epithelium has secretory gland cells. Digestion is extracellular in intestine. तो यह सिक्रेटरी सेल डाइजेस्टिव एंजाइम बनाएँगे, जिसकी मदद से इंटेस्टाइन के ल्यूमेन में, कैविटी में डाइजेशन होगा, यानी सेल के बाहर एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन होगा। It feeds on the bile, blood, lymph, cell debris. The digested food material is distributed by branching diverticula of intestine to all part of body. अब रेस्पिरेटरी सिस्टम तो नहीं है इसके अंदर, यह बाइल डक्ट में रहता है, वहां ऑक्सीजन नहीं है, इसलिए इसमें एनारोबिक रेस्पिरेशन या एनॉक्सीबायोटिक रेस्पिरेशन होता है। They utilize glycogen and fatty acids, releasing energy in the form of heat. Respiration product is mainly lactic acid. अगर ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है तो पायरुविक एसिड से फिर लैक्टिक एसिड बन जाता है, और अगर फैटी एसिड का ऑक्सीडेशन होता है तो यहाँ पर ऑक्सीजन है ही नहीं, इसलिए ऑर्गेनिक एसिड जो बनते हैं वह फिर पायरुविक एसिड में कन्वर्ट करते हैं और फिर पायरुविक एसिड लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट करता है। इसके एक्सक्रीटरी सिस्टम में बीचों बीच एक मीडियन एक्सक्रीटरी डक्ट है जो पीछे खुलता है, उससे कई दाएं बाएं ब्रांचेज निकलते हैं और हर ब्रांच पर बहुत सारे large number of flame cells और protonephridia connected with a system of excretory duct. तो सारे ब्रांच एक्सक्रीटरी डक्ट हैं जिस पर सैकड़ों फ्लेम सेल्स लगे हुए हैं और सब बीच वाले मेजर एक्सक्रीटरी डक्ट में आकर जुटे रहते हैं जो पीछे की ओर खुलता है। The flame cells have a thin elastic wall with pseudopodia like processes, a nucleus and intracellular cavity, having many long cilia arising from the basal granules. इसका सेल अंदर धंस करके एक घड़ा जैसा बन गया और अंदर, अंदर जो एक कैविटी बना, वेसिकल बना, उसके अंदर कई सारे लंबे लंबे सीलिया हैं। उन सीलिया के मूवमेंट के द्वारा जो तरल पदार्थ ये छानता है उसको बाहर की ओर फ्लो कराया जा सकता है। In living condition the cilia vibrate like a flickering of flame. जैसे एक मोमबत्ती जल रही हो तो धीरे धीरे कभी दाएं कभी बाएं फ्लिकर करते रहता है, वैसे ये सीलिया भी दाएं बाएं फ्लिकर करते रहता है, इसलिए इसको फ्लेम सेल नाम दिया गया। इसके फ्लिकरिंग के कारण फ्लूइड का फ्लो आउटवर्ड होता है। तो आप देख रहे हैं इस डायग्राम में ये बीचों बीच एक मीडियन एक्सक्रीटरी डक्ट है जिसका ओपनिंग पोस्टेरियरली हो रहा है। इसके बहुत सारे ब्रांचेज आप देख रहे हैं। हर ब्रांच पर जो छोटा-छोटा डॉट डॉट हल्का रेडिश कलर में दिखलाया गया वो फ्लेम सेल है। फ्लेम सेल को ही प्रोटोनेफ्रीडिया भी कहा जा रहा है। यह एक अकेला फ्लेम सेल है जिसमें यह अंदर ऐसे ल्यूमेन बना हुआ है और यह सेल एक्सक्रीटरी डक्ट से जुटा हुआ है। सेल का आउटर सरफेस स्यूडोपोडिया की तरह टेढ़ा मेढ़ा होकर के ब्रांच बना करके दाएं बाएं मीजेनकाइम में फैल जाता है, जिससे मैक्सिमम एरिया से बॉडी फ्लूइड को या टिश्यू फ्लूइड को फिल्टर करके अंदर लिया जा सके। The flame cells pour their excretory substances into numerous fine capillaries that join two dorsal and two ventral branches of longitudinal excretory duct. Dorsal के तरफ भी दो और वेंट्रल के तरफ भी दो लंबे लंबी एक्सक्रीटरी डक्ट है, उससे फाइन कैपिलरीज सब जुटे रहते हैं और उनके through excretory substance major duct में आता है। The longitudinal excretory canal is non-ciliated but the capillaries are ciliated. तो कैपिलरी में सीलिया है, फ्लेम सेल के अंदर सीलिया है, ये सारे सीलिया फिल्ट्रेट को ड्राइव करते हैं into excretory duct. There is an excretory pore at the posterior end.
The excretory waste, generally fatty acids and ammonia, are diffused from surrounding mesenchyme into flame cells and finally collected into their intracellular cavities. The vibrating movement of the cilia cause the flow of waste from the intracellular cavity of flame cell into excretory duct and then into the main excretory canal and finally to the exterior through excretory pore by hydrostatic pressure. तो फ्लेम सेल से कैपिलरीज में, कैपिलरीज से लॉन्गिट्यूडनल डक्ट में और वहाँ से फिर एक्सक्रीटरी पोर होकर बाहर। अब नर्वस सिस्टम पुअरली डेवलप्ड है, लेकिन इसके एक लार्वा मिरासीडियम लार्वा में यह ज़्यादा डेवलप्ड है। It has a well developed pair of cerebral ganglia dorsolaterally and a ventral ganglia below the oesophagus. तो आगे जो इसका एंटेरियर रीजन है उसमें एक जोड़ा सेरिब्रल गैंग्लिया और नीचे के तरफ वेंट्रल सरफेस पर बीच में एक अकेला गैंग्लिया है, यानी तीन गैंग्लिया है। A nerve ring surround the oesophagus. अब ये नर्व रिंग क्या है? तो इन गैंग्लिया को जोड़ते हुए जो नर्व है वो नर्व रिंग बनाए। अब गैंग्लिया से आगे की ओर छोटा-छोटा नर्व, लेकिन पीछे की ओर बड़ा नर्व निकलता है, दो दो नर्व प्रत्येक गैंग्लिया से, यानी कुल छह नर्व निकलते हैं। Posteriorly three pairs of longitudinal nerve cords arise from the ganglia, a dorsal, a lateral and a ventral pair of nerve cord. तो इसमें डॉर्सल और वेंट्रल छोटे होते हैं, लेकिन लेटरल नर्व कॉर्ड एकदम पिछले छोर तक फैला रहता है। The lateral nerve cords are best developed and they run to the posterior end. Nerve cords are connected by transverse commissure. एक ही जैसे पॉइंट को दायां बायां अगर पाया जाए तो उसको जोड़ने वाले नर्व फाइबर को कमीजोर कहते हैं, और आगे पीछे के दो गैंग्लिया को अगर जोड़ रहा है तो उसको कनेक्टिव कहते हैं। अलग-अलग गैंग्लिया को जोड़ रहा हो तो कनेक्टिव कहते हैं। तो ये जो लॉन्गिट्यूडनल नर्व दाएँ बाएँ फैले हुए हैं, ये जगह-जगह पर आपस में जुटे हुए हैं कमीजोर के द्वारा, और कहीं-कहीं पर नर्व फाइबर्स का बंच बन जाता है जिसको प्लेक्सस कहते हैं। Due to parasitic life, sense organs are lost in adult Fasciola but are present in free swimming miracidium larva. Miracidium larva में आइज भी पाए जा रहे हैं, यानी वह ज़्यादा डेवलप्ड है एडल्ट से। एडल्ट जो पैरासाइट हो गया, एंडो पैरासाइट हो गया, उसके अंदर आइज नहीं होते हैं।
ब्रेन भी नष्ट हो जाता है। अब सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और महत्वपूर्ण है इसका reproductive system. Fasciola hepatica is hermaphrodite या बाइसेक्सुअल है। तो बाइसेक्सुअल है तो मेल फीमेल दोनों तरह के ऑर्गन होंगे। तो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में क्या है? तो they male reproductive system consist of testis, vas deferentia, seminal vesicle, ejaculatory duct, cirrus और penis, and additionally there are prostate gland and genital atrium. Genital atrium तो कॉमन चीज है, लेकिन जो मुख्य चीज है टेस्टिस, उससे निकलने वाली पतली नलियां यानी वासा इफेरेंसिया, अब फिर बड़ी नली, मोटी नली, वासा डिफरेंशिया, स्पर्म को जमा करने वाला सेमिनल वेसिकल, बाहर निकालने का रास्ता यानी इजाकुलेटरी डक्ट, और एक्सटर्नल जेनाइटल ऑर्गन के रूप में पेनिस या सीरस। एक ग्लैंड प्रोस्टेट ग्लैंड है जो एडिशनली हेल्प करता है। ये देखिए रिप्रोडक्टिव सिस्टम दोनों मेल और फीमेल दोनों दिखाई पड़ रहा है। अब जरा ध्यान से देखिए, ये जहां हम टिक कर रहे हैं वह दाहिनी ओर का टेस्टिस है, ब्रांच्ड है, लोब्ड है, थोड़ा ऊपर की ओर आधी लंबाई में है। इसका स्पर्म डक्ट अलग से ऊपर गया। फिर दूसरी ओर इधर देखिए, ये बाईं ओर का टेस्टिस है जो पीछे है, यह भी ब्रांच्ड है और इसका डक्ट बगल से ऊपर गया। तो दो टेस्टिस है, एक एंटेरियर एक पोस्टेरियर, और दो वासा डिफरेंशिया है जो आगे एक जगह जुटेंगे। एक फाइन डायग्राम देखने की ज़रूरत है, क्योंकि इस कॉम्प्लेक्स डायग्राम में आपको दोनों तरह के ऑर्गन्स को, मेल फीमेल दोनों जेनाइटल ऑर्गन को अलग-अलग समझाने में दिक्कत हो रही है। यहाँ पर ओवरी है, ये ओवरी का हिस्सा है और इसका डक्ट ये बगल के विटेलाइन डक्ट, विटेलाइन ग्लैंड के डक्ट के साथ यहाँ बीच में जुटता है, ऊ टाइप बनाता है और यहाँ से इसका ओविडक्ट और यूटेरस बाहर की ओर जाता है। तो देखिए इसका ब्रॉड Structure अलग से, जिससे स्पष्टता बढ़ जाए। अब इस डायग्राम में देखिए हमने टेस्टिस को हटा दिया, लेकिन टेस्टिस से आने वाला यह जो दो तरफ वास डिफरेंस है, स्पर्म डक्ट है, वो दिखाई पड़ रहा है। दायां बायां फैला हुआ था विटेलाइन ग्लैंड, उस विटेलाइन ग्लैंड का यह ट्रांसवर्स डक्ट दायां बायां से आ रहा है, जो बीच में आकर जुटकर रिजर्वायर ऑफ योक बनाया। अब इसके ऊपर इधर ओवरी का ओविडक्ट आ रहा है और इधर विटलाइन डक्ट आ रहा है और यह दोनों जहाँ जुड़ता है, इस केस में ऊ टाइप नहीं बना है, कुछ स्पेसीज में ऊ टाइप बन जाता है। फिर वहाँ से इसका यूटेरस डेवलप करता है, यानी तीन नलियाँ एक पॉइंट पर जुट रही है। इसी जगह पर मेहलिज ग्लैंड पाया जाता है। यूनिसेलुलर ग्लैंड्स का एक समूह है मेहलिज ग्लैंड। और स्पर्म जमा करने का काम, ये दोनों डक्ट से जो स्पर्म आ रहा है यहाँ सेमिनल वेसिकल में जाके जमा हो रहा है, इसकी नली बाहर से जा रही है जो अंतिम छोर पर सीरस यानी कि पेनिस बनाता है। और ये यूटेरस भी इसी जगह पर आ रहा है एंटीरियरली, तो यहाँ पर एक जेनाइटल चैम्बर या जेनाइटल एट्रियम बनता है, जिसमें बाईं ओर मेल जेनाइटल एपर्चर और दाईं ओर फीमेल जेनाइटल एपर्चर है। हमने चर्चा किया था कि फीमेल थोड़ा स्पेशलाइज्ड भी है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जब करने का समय आता है, मौसम आता है, जिसको ब्रीडिंग सीजन कहते हैं, तो उस समय एक लंबा लंबी डॉर्सली ऊपर पीठ के तरफ एक नली डेवलप करती है जिसको लॉरल कैनाल कहते हैं, और यह एक सीधा सीधी डॉर्सल ओपनिंग के थ्रू बाहरी सतह पर खुलता है। इसी से होकर इसका पार्टनर अपना सीरस इंट्रोड्यूस करेगा और स्पर्म डिस्चार्ज करेगा ओविडक्ट के अंदर। There are two much ramified tubular testes placed one behind the other, यानी एक एंटेरियर एक posterior. In the posterior middle half of the body, in fact they occupy major space from behind the middle part of the body of Fasciola. पिछले हिस्से में एक एंटेरियर एक पोस्टेरियर टेस्टिस है, कई सारे ब्रांच बनाए हुए हैं, अधिकांश जगह को यही घेरे रहता है। A narrow and slender vas deferens और sperm duct arise from each testis. तो दाएँ बाएँ दोनों तरफ से एक एक टेस्टिस बना और उनसे एक एक स्पर्म डक्ट निकल कर आगे जाता है, जिसको वासा डिफरेंशिया कहेंगे। ये दोनों कहाँ जाएँगे? तो सेमिनल रिसेप्टेकल में, सेमिनल वेसिकल में। The two vasa deferentia unite together near the acetabulum and become dilated to form a muscular, elongated, broad, bag-like seminal vesicle. दोनों स्पर्म डक्ट यानी वासा डिफरेंशिया आपस में जुटेंगे, वहाँ एक वेसिकल जैसी रचना बनाएँगे जिसमें स्पर्म जमा रहेगा, तो इसको नाम दिया गया सेमिनल वेसिकल या वेसिकुला सेमाइनैलिस।
The seminal vesicle continue anteriorly into a very narrow and coiled duct called ejaculatory duct. Seminal vesicle से बाहर की ओर जो डक्ट निकला उसको इजाकुलेटरी डक्ट कहेंगे। वह आगे की ओर चारों ओर से मसल के घेरा में बंद हो जाता है, जिसको सीरस या पेनिस कहते हैं। The cirrus opens by male genital aperture in a common genital atrium. The cirrus of Fasciola indica is covered with small spine. Fasciola hepatica में सीरस स्मूथ होता है, लेकिन Fasciola इंडिका में यह थोड़ा स्पाइनी होता है। The ejaculatory duct is surrounded by numerous unicellular prostate gland. जहां बाहर स्पर्म निकालने का रास्ता होता है, उसी नली के चारों तरफ से यूनिसेलुलर ग्लैंड सेल्स हैं जो प्रोस्टेट ग्लैंड कहलाते हैं। These glands open into ejaculatory duct and their secretion help in free movement of sperm during copulation. सामान्यतः लोग समझते हैं कि यह एक लुब्रिकेटिंग मीडियम बनाता है, चिकना लसलसा पदार्थ है सिर्फ, लेकिन वास्तविकता यह है कि इसमें बीस पच्चीस तरह के ऐसे एंजाइम पाए जाते हैं जो स्पर्म मेटाबॉलिज्म के लिए आवश्यक है। स्पर्म को अपना प्रोटोप्लाज्म नहीं होता है, इसलिए ग्लूकोज और अमीनो एसिड का ऑक्सीडेशन का काम जिस प्रोटोप्लाज्म में होना चाहिए था वह प्रोस्टेट ग्लैंड के एंजाइम सिक्रीशन के द्वारा फ्लूइड मैट्रिक्स में ही होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर होता है। अब ये जेनाइटल चैम्बर है जो कि कॉमन चैम्बर है। Genital atrium is a common chamber for male and female genital apertures. It opens externally by a gonopore. The cirrus can be everted, जो पेनिस या सीरस है वह बाहर निकाला जा सकता है through the gonopore during copulation. The cirrus और penis, seminal vesicle and prostate gland are surrounded in a common serous sheath. ये तीन रचनाएं जो सीरस है, सेमिनल वेसिकल है और प्रोस्टेट ग्लैंड है, ये सब बंद रहता है एक मेम्ब्रेनस घेरा में जिसको सीरस शीथ कहा जाता है। अब फीमेल सिस्टम के अंदर एक ही ओवरी है, लेकिन वह भी मल्टी ब्रांच्ड है। विटेलाइन ग्लैंड है, मेहलिज ग्लैंड है और लॉरस कैनाल है। The ovary is a single tubular highly branched situated to the anterior of testis at the right side in anterior one third of the body. आगे के तरफ एक ओवरी है, वह ब्रांच्ड है, और उसके सभी ब्रांचेज मिल करके एक इंटरनल डक्ट बना रहे हैं। All the branches of ovary open into a short and narrow tube called oviduct. तो यह ओविडक्ट ओवरी से ओवा को ले जाने वाली नली है। The oviduct travel down oblique and open into median vitelline duct. जो दोनों ओर का विटेलाइन डक्ट लेटरल डक्ट था, ट्रांसवर्स डक्ट के द्वारा जुटा है और एक योक रिजर्वायर बनाया है। वहाँ से मीडियन विटेलाइन डक्ट निकलता है जिससे आकर ओविडक्ट जुड़ जाता है और फिर ये दोनों मिल करके यूटेरस बना लेते हैं। From the junction of oviduct and median vitelline duct arise a wide convoluted uterus having fertilized cell, eggs or capsule. The uterus opens by female genital aperture into common genital atrium on the left side of the male genital aperture. The uterus is comparatively small and it lies in front of the gonad. तो सबसे आगे की ओर यूटेरस है, लंबाई कम है, थोड़ा सा मोटा है। The terminal part of uterus has muscular wall referred to as metraterm, which eject the eggs and also sometimes receives the serous during copulation. ये जो अगला हिस्सा यूटेरस का है वो मस्कुलर है, उसका नाम रखा गया मेट्राटर्म। यह समझ लीजिए एक तरह का ओविपोजिटर है, एक को रिलीज कराने वाला। लेकिन अगर सेल्फ फर्टिलाइजेशन होता है तो जो स्पर्म जेनाइटल एट्रियम में रिलीज हुआ है वह इसी रास्ते से होकर अंदर आ सकता है। विटलाइन ग्लैंड्स लेटरली प्लेस्ड है on both lateral sides and also behind testis there are numerous follicles constituting the yolk gland or vitelline gland, which produce albuminous yolk and cell material for the egg. तो योक बना रहे हैं, उसमें प्रोटीन भी है इसलिए एल्बुमिनस कहा गया, और उसकी मदद से एग के ऊपर एक खोल बनाया जाएगा, यानी सेल मटेरियल रिलीज करता है। कुछ ग्रेन्यूल्स होते हैं जिससे एक सेल बनता है, यानी खोल बनता है। The vitelline glands open by means of minute duct into longitudinal vitelline duct.
On each side the two longitudinal ducts are connected together by transverse vitelline duct. आपको डायग्राम में समझाया जा चुका है कि दोनों ओर लंबे लंबे विटलाइन डक्ट है, लेटरल लॉन्गिट्यूडनल डक्ट, अगले हिस्से में एक ट्रांसवर्स डक्ट के द्वारा दोनों तरफ के डक्ट जुटे हुए हैं और जहां ये जुटते हैं वहां से योक रिजर्वायर बनता है। The transverse vitelline duct is swollen in the centre to form yolk reservoir. वहां योक जमा रहता है और vitelline reservoir. From the yolk reservoir a median vitelline duct start and run forward. तो यही मीडियन डक्ट से आकर ओविडक्ट जुड़ जाता है और तब यूटेरस बनता है। अब एडिशनली एक और ग्लैंड है, Mehlis gland. A mass of numerous unicellular Mehlis glands is found situated around junction of median vitelline duct, oviduct and uterus. तो विटलाइन डक्ट, ओविडक्ट और यूटेरस के जंक्शन पर ढेर सारे यूनिसेलुलर मेहलिज ग्लैंड्स एक गोल घेरा बना करके पाए जाते हैं। The secretion of Mehlis gland lubricate the passage of egg in the uterus. यह एल्बुमिनस सिक्रीशन है जिससे एग आसानी से स्लिप करते हुए आगे जाए। And probably hardens the egg cell. जो सेल सिक्रीशन हुआ है योक सेल्स के द्वारा, विटेलाइन सेल्स के द्वारा, उसके हार्डनिंग में यह मदद करते हैं। The junction of oviduct and median vitelline duct is swollen to form O type in certain fluke like Fasciola indica, in which the part of an egg are assembled and the eggs are shaped, but O type is lacking in Fasciola hepatica. तो Fasciola इंडिका में जहां पर ओविडक्ट और मीडियन विटलाइन डक्ट आपस में जुड़ते हैं, वह एक गोल बड़ा सा कैविटी बना लेता है जिसको ऊ टाइप कहते हैं। लेकिन यह ऊ टाइप Fasciola इंडिका में है, Fasciola hepatica में नहीं है। और अभी तुरंत चर्चा चली थी कि फीमेल पार्ट में एक लॉरर्स कैनाल है। From the oviduct arise a narrow Laurer's canal. It runs vertically upward. This canal opens on the dorsal side of body temporarily during breeding season and act as vagina or copulatory canal. तो लॉरर्स कैनाल सिर्फ ब्रीडिंग सीजन में बाहर खुलता है, अन्यथा वो बंद रहता है। और उसी से होकर दो फैसियोला सेक्सुअल कांटेक्ट बनाते हैं During copulation which occurs in the bile duct of sheep, the cirrus of one fasciola is inserted into Laurer's canal of other fasciola and the sperms are deposited into the oviduct so that cross fertilization take place. तो एक Fasciola अपना स्पर्म लॉरस कैनाल्स के थ्रू डिस्चार्ज करता है ओविडक्ट में और फिर यूटेरस में आकर के यह डेवलप करते हुए बाहर रिलीज होता है। During self fertilization which occurs only when cross fertilization does not take place. अगर दो Fasciola आसपास नहीं हो तो सेल्फ फर्टिलाइजेशन हो सकता है। The sperms from same Fasciola enter the female genital aperture and pass down the uterus to fertilize the eggs in the oviduct. तो अगर अकेला है तो जेनाइटल चैम्बर से स्पर्म यूटेरस होते हुए ओविडक्ट में आता है और वहां फर्टिलाइजेशन करता है। तो सेल्फ और क्रॉस दोनों होता है, लेकिन क्रॉस की संभावना ज़्यादा होती है। In the next session we will study life cycle of Fasciola. See you in the next session. Thank you. Thank you very much.